आज है सैटरडे का दिन और बाहर हो रही है ज़ोरदार बारिश। तो बच्चों के साथ साथ बच्चों के पापा ने भी कर दी है डिमांड aloo tikki खाने की। तो चलिए मैम ने भी कर ली है तैयारी, सिंपल सी बट बहुत ही टेस्टी aloo tikki बनाने की। तो चलिए झटपट से बनाते हैं। मैंने आलूओं को बॉईल करके मैश कर लिया है और साथ में मैंने लिए हैं सफ़ेद मटर, जिसे मटरा भी कहते हैं। ये मेरे पास बॉयल्ड रखे हुए थे और साथ में मैंने इमली की चटनी ली है और दही। और मैंने आलूओं में डाल दिया है दो चम्मच भर भर के अरारोट का और साथ में मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक का। अगर आप व्रत के टाइम ये टिक्की बनाएं तो आप इसमें अरारोट का यूज़ मत कीजिएगा, इसे ऐसे ही बनाइए। अब मैं इसे अच्छे से मैश करके मिलाकर इसकी गोल गोल आलू की टिक्कियाँ बना लूँगी। मैं सारी टिक्की एक साथ बनाकर रख लूँगी, फिर धीरे धीरे सब सेकती जाऊँगी। अब मैंने अपने दोनों नॉनस्टिक तवे रख लिए हैं, इन पे डाल दिया है मैंने रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो इस पे देसी घी के साथ भी सेक सकते हैं। जब इस पे टिक्की तवे पर आप रखें तो हल्का सा हाथ से प्रेस कर दें, बहुत ज़्यादा नहीं करिएगा। जब टिक्की एक थोड़ी सी एक तरफ से सिक जाएगी तब पलट कर इसे थोड़ा सा ऐसे दबा दीजिए और रिफाइंड डालकर फिर इसे क्रिस्प करिए, तब ये बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगी। इमली की चटनी बनाना भी बहुत इजी सा है। आप इमली ले लीजिए, उसको आप थोड़े गुनगुने पानी में सोक करके रख दीजिए। जब इमली अच्छे से सॉफ्ट हो जाए तब उसे हाथों से मसलते हुए आप उसको एक बीज को निकाल दीजिए, अच्छे से बीज निकाल दीजिएगा। उसके बाद मिक्सी में डालकर उसे चला लीजिए। इससे ये फ़ायदा होगा कि एक तो आपका जो पल्प का वेस्ट निकलता है वो नहीं निकलेगा और जो उसका पल्प है वो भी अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब इस पल्प को आप छन्नी से छान लीजिए और एक बर्तन में थोड़ा सा आधा कप पानी ऐड कर कर उसमें गुड़ या शक्कर कुछ भी जो आप डालना चाहें डालकर अच्छे से उसे आप 10-15 मिनट तक पका लीजिए। पकाने के बाद आप इसे ठंडा कर कर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। और इसमें आप किसी तरह का नमक या मसाला ऐड मत कीजिएगा, फिर आप इसे अपने व्रत के टाइम पर भी खा सकते हैं। तो हमारी टिक्की तो भाई दोनों तरफ से सिक कर हो गई है रेडी। अब कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। मैंने रख ली हैं दो दो टिक्कियाँ। अब इसमें डालूंगी मैं सफ़ेद मटर जो मैंने बॉईल करके रखे थे। इन्हें सिंपल मैंने नमक डालकर बॉईल करके रखा हुआ है। साथ में ऐड करूँगी अब मैं दही।
और साथ में मैं ऐड कर दूँगी इमली की चटनी। इमली की चटनी घर में बना कर रखिए, पकौड़े या कुछ भी हम चाट बनाते हैं तो अच्छी लगती है साथ में। अब इस पर थोड़ा सा डाल दिया मैंने नमक, लाल मिर्च और भुना हुआ जीरे का पाउडर। और एक पर मैं डाल रही हूँ लंबा लंबा कटा हुआ प्याज और एक पर मैं नहीं डालूँगी क्योंकि मेरे हस्बैंड कच्चा प्याज नहीं खाते हैं। तो लीजिए रेडी है हमारी गर्मा गर्म इंस्टेंट बनने वाली सिंपल बट बहुत ही tasty aloo tikki. And thank you so much for watching my video.